सहयवगंज जिला मंडरो प्रखंड के उतक्रमित मत विध्याले ग्राम कुलभंगा पहाड में कंप्लेन करने के बावजूद भी हेड मास्टर कुलदीप यादव एवं सहायक शिक्षक संकरदास पिछले दो बरसों से विध्याले नहीं आ रहे थे जिसका वीडियो मेंने सप्टेमबर दो हजार चौदा में बनाया और सहयवगंज उपायुक्त को इसकी सूचन दी मास्टर आता है? मास्टर को देखा है तुम? देखा है कब देखा? लहाँ, चात्वीश दन मरे में आता तो मास्टर नाम क्या है मास्टर का? कुलदीप ज्यादव है और संकरदास है तो आप लोग कभी कुछ बोले उन लोगो की क्यों नहीं आते हैं? हम लोग बोले हैं तो बोलने के बाद बोला था कि कहां पर जाके सिकायत करोगे जाओ, सिकायत करो आवेदान तो दिया गया था डीसी साहिब को भी और उसमें तो आवेदान देने के बाद ही आने लगा तो फिर एक दू दिन आया मैंने एक मेना दो मेना हो गया उसके बाद चले गया हैं उसके बाद तो आये नहीं रहा हैं करम सिक्षा समिती की अध्यक्त सुर्जा पाड़िया है वो तो उनके साथ मिलजुल के पैसा निकल की खा लेते ह और वो क्या बोल पाएंगे हेड मास्टर राकेश, कुमार पांडे एवं सहायक सिक्षक राम लाल मालतो को बहाल किया जो नियमित रूप से विद्धाले संचालन कर रहे हैं मेरा यहां पर प्रत्य नियुक्ति हुए परधान सिक्षक में और एक मेरा सहायक सिक्षक है राम लाल मालतो यहां पर शमस्या तो बहुत है समस्या में है कि यहां पर पले बोर्ड ने है पढ़ाने के लिए न टेबूल है न खुरसी है बच्चों को कैसे पढ़ाया जाएगा समस्या है यहां पर मैं इसके लिए अपने पदाधिकारी को गेट किया हमने अस्वासन दिया है कि दो दिन में हम सब कुछ ठीक करते हैं खाने को बेवस्ता भी देखे खाने अमडियम का भी सभी बेवस्ता को पोले हैं कि हम सुचारूसे उन से बात करके मैं कुल्दीच से बात करके मैं काल मैं इसके बारे में तो सब गरता था पॉले बताने के लिए लेकिन हम खड़े हो के हम बताये ते उसके बाद आव सही होने लगा मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया क्योंकि मेरा भतीजा भी इसी विद्याले में बढ़ता है मेरे वीडियो बनाने पर दो वर्सों के बाद एक बार फिर कुल्भंगा पहाड के विद्याले में सिक्षा की किरन बापस आई इसलिए मैं साहयोगन जिले के उपायुक्त एवं उन सभी लोगों को धनेवाद देती हूँ जिन्होंने विद्याले के समस्या को दूर करने में हमारी मदद की मैं सिखा कुमारी पहाड़ी जिला साहयोगन जारखंट से इंडिया अनहट के लिए झाल